नमस्कार मित्रों, इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊँगा कि एक्सेल की फ़ाइल को व्हाट्सएप में कैसे भेजा जाता है। अब सबसे पहले आप अपनी एक्सेल फ़ाइल पे आ जाइए। तो उसके लिए my computer खोलिए और इसमें आपकी फ़ाइल सी में है कि डी में है कि डाउनलोड में है या डॉक्यूमेंट में है, इन चार जगह में होने की अधिक संभावना रहती है, आप वो पता लगा लीजिए। अब जैसे सी ड्राइव में एक फ़ाइल है book one dot X L S X, ये एक्सेल की फ़ाइल है। इसको व्हाट्सएप में भेजने के लिए आप इसको यहाँ बीच वाला बटन जो है इन तीनों में, इसको रिस्टोर बटन बोलते हैं, इसको दबाएँगे, ऐसे ये छोटा हो जाएगा। इसको यहाँ से पकड़ के इसको थोड़ा कोने में घुसा दीजिए। अब इस फाइल को सेलेक्ट करिए, सेलेक्ट करके ऐसे उठा के लाइए और व्हाट्सएप की स्क्रीन के ऊपर छोड़ दें। तो ऐसे मैसेज आ जाएगा, यहाँ पर आपको सेंड बटन है ये। तो ऐसे करके एक्सेल में आप एक्सेल की फाइल को व्हाट्सएप में भेज सकते हैं। धन्यवाद।